अगर आप घर बनाने के बारे में सोच रहे हैं और आपको घर बनाने के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो ये फिर वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में आपको 10 इंपॉर्टेंट ऐसे बातें बताऊंगा जिसकी मदद से आप घर को मजबूत तो बनाएंगे ही, साथ में घर में आप बहुत सारे पैसों की बचत भी कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे काम घर में होते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं होती है, उस कामों से हमारा ना ही घर मजबूत होता है, ना ही घर में कोई फ़ायदा होता है, बल्कि और ज़्यादा स्पेस का ख़राबी होता है, साथ में वहाँ पैसों की ज़्यादा वहाँ खर्च भी बढ़ जाती है। तो ऐसे कामों से कौन-कौन सी ऐसे कामें होती हैं जिनसे बचना चाहिए, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। वीडियो को आप ध्यान से पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। वैसे भी अभी के टाइम में आप देख रहे हैं कि अगस्त ये 2023 चल रहा है और अभी मटेरियल का रेट जो है अभी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है और आने वाले फ्यूचर में भी और बढ़ने वाला है। तो इस महंगाई में आप किस तरीके से अपने घर में, घर के कामों में पैसे की बचत कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को अब ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले आपको घर बनाने से पहले आपको जो प्लॉट लेना है, प्लॉट आप कोशिश करें कि जो रोड होता है, रोड से हम ज़्यादा नीचे ना लें। आपका प्लॉट कम, कम से कम जो रोड होता है रोड के बराबर में हो। दूसरी बात ये प्लॉट लेने के टाइम में कि आपका प्लॉट आड़ा तिरछा ना हो। प्लॉट जो आप लेंगे, जो ज़मीन लेंगे, वो आपका स्क्वायर या रेक्टेंगुलर में होना चाहिए। स्क्वायर या रेक्टेंगुलर में जो ज़मीन होता है उसमें एक तो घर काफ़ी अच्छा नक्शा उसका प्लान निकल के आता है। दूसरा बात कि उसमें बनाने का जो कॉस्ट होता है वो कम होता है। आड़ा तिरछा जो घर होता है उसको गुनिया निकालने में, उसको सही करने में आपका बहुत सारा जगह भी ख़राब होता है और वहाँ पे क्या होता है कि आपका वहाँ पे नुकसान भी ज़्यादा होता है घर को सीधा करने के चक्कर में। तो इसलिए कभी भी आपको स्क्वायर या रेक्टेंगुलर प्लॉट मिल रहा है तो उसकी तरफ आप जाएंगे तो सबसे बेहतर होगा। दूसरी बात ये कि अगर आप रोड से ज़्यादा नीचे प्लॉट लेते हैं तो आपको मिट्टी वहाँ भरना, फिर नीचे बीम देना, फिर जब रोड के लेवल में आएंगे वहाँ बीम देना यानी प्लिंथ बीम, तो आपको डबल डबल वहाँ पे खर्च होता है। इसलिए आपको करना क्या है कि जो रोड के लेवल में समतल ज़मीन हो उस पर आपको प्लॉट खरीदनी है। और जब आप ज़मीन ले लेते हैं तब आपको करना क्या है कि आपको एक आर्किटेक्ट जो होते हैं, जो एक या सिविल इंजीनियर हो गए, तो उनसे आपको मिलना है। दोस्तों मैं ये ऐसा इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं सिविल इंजीनियर हूँ इसलिए बोल रहा हूँ। देखिए, आप अगर एक ठेकेदार के पास जाते हैं, उससे बोलते हैं कि आप मेरा एक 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 हज़ार स्क्वायर फीट का घर बना दो, मान लीजिए, वहाँ पे क्या है कि जैसे आप उसको बताएंगे कि मेरा दो रूम चाहिए, एक किचन चाहिए, एक बाथरूम चाहिए, तो आपको क्या करेगा कि वो पूरे कमरे का जहाँ वो पहले बनाया होगा उसी हिसाब से आपका घर का वो नक्शा बना दे देगा और उसी हिसाब से अगर वहाँ पे दस पिलर डाला है तो वैसे ही दस पिलर आपके यहाँ भी डाल देगा, कहेगा कि मैं बना दूंगा। लेकिन वहीं आप एक आर्किटेक्ट से मिलते हैं, दस रुपये स्क्वायर फीट आपका प्लान लिया जाता है। मान लीजिए आपको पूरा प्लान, जैसे स्ट्रक्चर का भी प्लान चाहिए कि बीम में कैसा स्टील होगा, कॉलम में कैसा होगा, स्लैब में कैसा होगा, सब कुछ पूरा मजबूती के साथ, तो फिर आप एक आर्किटेक्ट से मिलिएगा तो पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट का आपका प्लान लेता है। तो अब एक हज़ार स्क्वायर फीट आपका एरिया है तो पंद्रह हज़ार रुपये आपका टोटल खर्च होंगे। लेकिन उसमें फ़ायदा क्या क्या होगा दोस्तों, जैसे समझिए वो पूरा आपका लोड कैलकुलेशन करेगा, मिट्टी चेक करेगा, सब कुछ करने के बाद अगर हो सकता है आपका एक हज़ार स्क्वायर फीट में वहाँ आपको दस पिलर की ज़रूरत ना हो, जो कि आपका ठेकेदार दे रहा था, आपके सात पिलर में काम चल जाए तो तीन पिलर के आपके कॉस्टिंग बचते हैं तो बहुत ज़्यादा आपके पैसे बच जाते हैं। दूसरी बात यह है कि जब आपका जो एरिया है, जितना आपको रिक्वायरमेंट है, अगर वो कम एरिया में ही बन जाता है तो बाकी का जो एरिया बच जाता है आपके गार्डन वगैरह में यूज हो जाएगा, तो घर का सुंदरता तो बढ़ेगा ही, साथ में उस एरिया में आपका कंस्ट्रक्शन का पैसा भी तो कम हो जाएगा। ये सब चीज़ें हो गई। एक आर्किटेक्ट होता है वो सही प्लान आपको बताता है कि कैसे कैसे सरिया को बांधना है, कैसे आपका घर मजबूत होगा, कैसे जो अभी बना रहे हैं तो इसके ऊपर आप कैसे बनाएंगे तो घर में किसी तरीके का आगे का प्रॉब्लम नहीं होगा। वहाँ पे दरवाज़ा और खिड़कियों की साइज़ कितनी रखनी चाहिए, कितने आप दरवाज़ा और खिड़कियाँ दें, ज़रूरत से ज़्यादा आप खिड़कियाँ दरवाज़ा देते हैं या फिर बड़ा साइज़ का कर देते हैं तो भी बहुत ज़्यादा आपका कॉस्ट बढ़ जाता है। ये सब चीज़ें हो गई। दीवार की जो मोटाई है कहाँ पे चार इंच की होगी, कहाँ पे नौ इंच की होगी, नौ इंच की ज़रूरत है कि नहीं, वो वहाँ पे एक आर्किटेक्ट आपको सही आइडिया देता है। घर की ऊंचाई कितनी रखनी चाहिए, आपको फाउंडेशन का ऊंचाई रोड लेवल से कितनी रखना है, ये सब चीज़ में जो आर्किटेक्ट होता है सही आइडिया देता है, जिससे आपका कॉस्ट बहुत बचता है, क्योंकि एक तरीके से आपका काम होता है उसी हिसाब से। कंट्रैक्टर अगर बना तो देगा लेकिन बाद में आपको पसंद नहीं आएगा या कोई गलती हो जाती है तो बाद में तोड़ फोड़ होती है, जो कि आगे चल के बहुत प्रॉब्लम होता है और पैसे का नुकसान भी होता है। साथ में जो एक सिविल इंजीनियर या आर्किटेक्ट होता है वो रूम का साइज़ आपका निकालेगा कि दस बाई दस का रूम दे, दस बाई बारह का दे, बारह बाई पंद्रह का दे, कितने साइज़ का रूम इसमें निकल सकता है जो बेटर रहेगा, वहाँ पे पिलर वगैरह ना आए, किसी तरीके का कोई डिस्टर्बेंस ना हो। जगह जितना होता है वो कोशिश करता है कि कम जगह में आपका उतना रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए तो वो निकाल दी जाए। इसलिए पंद्रह हज़ार रुपया आप ना देखें, आप एक आर्किटेक्ट से मिले तब जाके आपका घर मजबूत बनेगा और एक सिस्टमेटिक वे से बनेगा और पैसे की भी वहाँ पे बचत होती रहेगी। बाद में तोड़ फोड़ ना होगा तो आपका पैसे का नुकसान भी नहीं होगा। अब जब भी आप डिज़ाइन बनवाएं, आप आर्किटेक्ट के पास जाते हैं तो उसको आपको एक दिमाग में रखना है कि ज़्यादा हाई फाई तरीके में आप ना चढ़ें नेट से, ऐसा ना कि कोई बिल्डिंग का निकाल लिया फ़ोटो जिसका एलिवेशन काफ़ी ज़्यादा मतलब हार्ड हो या बहुत भारी हो, उसमें जितना आपका एलिवेशन हार्ड होगा यानी कि ज़्यादा छज्जे वज्जे निकले होंगे, ज़्यादा डिज़ाइनें होंगी, आगे कटिंग वटिंग होंगे, तो उतना आपका पैसा बढ़ता जाएगा। आप सिंपल एक डिज़ाइन चुनें, सिर्फ आप रेक्टेंगुलर या स्क्वायर में कुछ खिड़की के डिज़ाइन वगैरह होते हैं वो सब दे सकते हैं, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका घर सुंदर बनेगा। दूसरी बात ये कि आप उनसे बोले कि मुझे सिंपल चाहिए, मेरा ये ये रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट है, सब कुछ आप बता दें, तब वो आपको कम एरिया में आपका वो प्लान आराम से रेडी करके आपको दे देगा। जो आपके घर में मान लीजिए कहीं पे आर्च बन रहा होगा तो वो आर्च आपको नहीं देना है, आर्च में आपका ज़्यादा पैसा घुस जाता है। कहीं पे सर्कुलर कुछ डिज़ाइन बन रहा होगा दीवार वगैरह का या ऊपर का, तो वो आपको नहीं देनी है। सिंपल आपको स्क्वायर या रेक्टेंगुलर रखेंगे तो आपका कम वहाँ पर खर्च होगा। खिड़की का साइज़ आपको ज़्यादा बड़े और दरवाज़ों के साइज़ ज़्यादा बड़े नहीं निकालने हैं।
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप पहले क्या करें, जब आपका ये रेडी हो जाए प्लान तो आप क्या करें कि अपना एक बजट ले लें कि मेरा इतना खर्च आ रहा है। आप अगर 10 लाख 12 लाख का एक बजट निकाल लेते हैं, फिर आप क्या करें, एक सिस्टमेटिक काम शुरू करें, काम कराते जाएँ। और दोस्तों बीच में काम आपको रोकना नहीं है। आप एक आपके पास बजट हो जाएगा, आपके पास प्लान हो जाएगा, जब एक बार आपका काम हो जाएगा तो आप उस हिसाब से मटेरियल को अरेंज कर लेंगे, लेबर को अरेंज कर लेंगे, तो आपका काम चलता जाएगा। बीच में अगर आपका काम रुका, अगर आपको एक बजट का आइडिया ही नहीं होगा क्योंकि आपके पास प्लान नहीं होगा, और आर्किटेक्ट या सिविल इंजीनियर आपको एक कंप्लीट बजट भी देता है प्लान के साथ कि आपका इतना खर्च हो जाएगा, तो आपके पास पहले से पैसा अरेंज रहेगा तो आपका काम बीच में रुकेगा नहीं, काम पैसे की शॉर्टेज नहीं होगी। तो अगर काम एक बार रुक जाता है दोस्तों तो आपका वहाँ पे घर का जो सामान होता है, मटेरियल होता है, सरिया वगैरह, वो तो ख़राब होता है, जंग तो लगता ही है, घर की मजबूती भी ख़त्म होती है। और फिर दोबारा जब काम चालू होता है तो उसमें लेबर का कॉस्ट बढ़ जाता है, मटेरियल का कॉस्ट बढ़ जाता है, जो हमारा बजट और वहाँ पे बढ़ा देता है। तो इसलिए आपके पास एक प्लान होगा, आपके पास बजट होगा और आपके पास पैसे का जुगाड़ हो जाएगा, तब आप हाथ लगाएँ और एक बार में काम को करा के ख़त्म करें वहाँ पर। अब जैसा जानते हैं कि कोई सा भी घर बनाने के लिए आपको जो लेबर का खर्चा होता है वो 25 से 30 परसेंट हमारा लेबर में जाता है और मटेरियल का जो रेट जो खर्च होता है वो 70 परसेंट हमारा मटेरियल में लगता है। तो फिर हम क्या है कि वहाँ पे जब हम अपने एक कंट्रैक्टर को रखते हैं, जब हम किसी कंट्रैक्टर को काम देते हैं तो उसमें क्या है कि आपको उसका पहले काम देखना है। काम देख के आपको जो आप रेट देते हैं उसमें तो आप रेट सब पता कर लें, उसके बाद जो आपको ठीक लगे रेट दे, उसके साथ एग्रीमेंट एक बना लें कि एग्रीमेंट ये बनाने से ये फ़ायदा होता है कि जैसे आप एक रेट उसका पेमेंट टर्म उसका बना दिए कि इतना काम हो जाएगा तो आपको दस परसेंट, फिर लेंटल बीम तक जाएंगे तो आपको बीस परसेंट, छत तक जाएंगे तो आपको पचास परसेंट, ऐसे तो आप एक स्लैब बना लेंगे तो फिर उस हिसाब से देते रहेंगे तो आपका काम का भी आइडिया निकलता रहेगा, मेरा इतना पैसा गया इतना मेरा। और जो कंट्रैक्टर होगा एग्रीमेंट बनाने से ये होता है कि बीच में वो आपको काम नहीं छोड़ता है। आप ऐसे ही अगर काम दे देंगे, बीच में पता चला आपसे ज़्यादा पैसे ले ले या बीच में आए ही ना, काम छोड़ दे, दोबारा आप रखेंगे दूसरे को, तो आपका कॉस्ट वहाँ पर बढ़ जाता है। तो अगर आप लेबर कंट्रैक्टर पे काम देते हैं, लेबर पे, लेबर रेट पे, तो आप वहाँ पे क्या है उसमें अगर सब कुछ पता करके कराएंगे तो आप वहाँ पे एक से दो लाख रुपये उसमें भी बचाते हैं। और वहीं आप मटेरियल रेट पे काम देते हैं तो पक्का वहाँ पे दो से तीन लाख रुपये आपका ज़्यादा लग जाता है, क्योंकि आप खुद से तो मटेरियल लाते नहीं हैं, आप उतना पता नहीं करते हैं। अब वो ठेकेदार लाएगा, आपको क्या रेट में ला रहा है नहीं ला रहा है, वो बिल बना के देगा, आप उसको पेमेंट करते हैं। आप खुद अगर लाते हैं तब आप वहाँ पे दो से तीन लाख रुपये बचा सकते हैं। तो इसलिए आपको कोशिश करें कि लेबर रेट पे ही लेबर कॉन्ट्रैक्टर जो होता है उसी को उसी से काम कराई जाए। तो जैसा मैं बता रहा था कि यहाँ पे करीबन 25 से 30 परसेंट हमारा लेबर में चला जाता है और 70 परसेंट हमारा मटेरियल में चला जाता है। तो मटेरियल में अब हम कैसे पैसे की बचत करेंगे, जैसे हमारा मेन मटेरियल क्या होता है, स्टील, सीमेंट, सैंड हो गया, हमारी ईंट हो गई। तो जैसे कि हमारा स्टील होता है, अब स्टील आपको मार्केट में बहुत सारे ब्रांड के जैसे टाटा टिस्कॉन के हो गया, जिंदल पैंथर का हो गया, सेल का हो गया, विजाग हो गया, बड़े बड़े ब्रांड के स्टील है, अच्छे भी हैं, ऐसा नहीं है कि ख़राब हैं। तो देखिए, अगर आप एक से दो स्टोरी का मकान बना रहे हैं, एक से दो मंजिल का, तो आपको उसमें ज़्यादा सोचना नहीं है। एक से दो मंजिल का मकान, अगर छोटा मकान है, हज़ार स्क्वायर फीट, दो हज़ार स्क्वायर फीट का, तो उसमें क्या है, ऐसा नहीं है कि वो अर्थक्वेक आएगा तो मकान आपका गिर जाएगा, ज़्यादा उस पर कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स भी नहीं पड़ रहा है, ज़्यादा लोड भी नहीं है। तो ऐसे मकान में आप जो नॉर्मल क्वालिटी के स्टील होते हैं वो आप यूज कर सकते हैं। जैसे नॉर्मल जो जिंदल के हो गए हैं, कामधेनु के हो गए हैं, के टू के स्टील हो गया, और भी लोकल ब्रांड की स्टील होती है। बस उसमें आपको ये देखना है कि ये भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल स्क्रैप मटेरियल से बना देते हैं, वो भी अच्छा स्टील मिक्स करके यूज करते हैं। और बस ये देखना है कि वो, वो I S O certified हो, उस पर मार्का हो, गवर्नमेंट के तरफ से सर्टिफाइड हो स्टील हो। दूसरी बात ये कि आपको ये देखना है कि एफ ई पाँच सौ पचास डी हो या F E five hundred D हो, मतलब वो आपको देख लेना है। तब आप वो ऐसे स्टील को यूज करेंगे तो कहीं कुछ नहीं होता है। आपको एक ब्रांडेड स्टील की तरफ जाएंगे तो वो आपका पचहत्तर से अस्सी रुपये के जी मिलता है, और नॉर्मल जो स्टील आप लेंगे तो साठ से पैंसठ रुपये के जी में आपका हो जाता है। तो स्टील में ही आप कम से कम तीस से चालीस हज़ार रुपये यहाँ पे बचत कर लेंगे। दूसरी बात ये होती है कि सीमेंट, अब सीमेंट क्या है, जब आपको एक मोटा मोटी आइडिया चल जाता है कि हमारे एक हज़ार स्क्वायर फीट का घर है, तो एक हज़ार स्क्वायर फीट का घर बनाने में लगभग आपका चार सौ से पाँच सौ बैग लगता है। मान लेता हूँ पाँच सौ बैग, तो पाँच सौ बैग सीमेंट अगर आप ओ पी सी और पी पी सी दो टाइप का सीमेंट होता है, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट और पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट पी पी सी। तो जो आपको क्या करना है, ओ पी सी के चक्कर में नहीं पड़ना है। ओ पी सी सीमेंट एक जल्दी मिलती नहीं है, दूसरी अगर मिलेगी भी तो आपको महंगी मिलती है, साढ़े चार सौ रुपये की एक बोरी आएगी। और नॉर्मल जो पीपीसी सीमेंट होती है वो आपको तीन सौ सत्तर से चार सौ रुपये में मिल जाती है। तो लगभग यहाँ तीस से चालीस रुपये आपको ये दोनों सीमेंट के बीच में फ़र्क आ जाता है। दूसरी बात ये क्या है कि पीपीसी जो नॉर्मल सीमेंट है आप उससे दीवार भी बना सकते हैं, प्लास्टर भी कर सकते हैं, छत की कॉलम की बीम की ढलाई भी कर सकते हैं, मजबूती भी आपको काफ़ी अच्छी देती है और घर भी आपका काफ़ी मजबूत होता है। इसलिए आपको ओपीसी के चक्कर में नहीं पड़नी है। और देखिए दूसरा तरीका ये हो गया कि रेट में डिफरेंस आ गया। दूसरी बात सीमेंट में आपको ये देखनी है कि जब आपको एक आइडिया मिल गया कि मेरा 500 बैग लग रहा है तो आप किसी दुकान पे जाएं, वहाँ पे 500 सीमेंट बैग का ऑर्डर लगा दें। एक बार उसको एडवांस दे दे, कुछ बोले कि मेरा 500 सीमेंट बैग आप अभी इसी रेट पे ऑर्डर ले लीजिए, बल्क में ऑर्डर लगा देंगे। उसके बाद जब जब आपको काम हो उस हिसाब से 50 बोरी, सौ बोरी ऐसे आप मंगा के यूज करते रहें। एक बार में आपको अपने घर में स्टॉक नहीं लगाना है क्योंकि तीन महीने बाद सीमेंट ख़राब हो जाती है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा आप मंगाते रहें। लेकिन ऑर्डर आप एक साथ लगाएंगे तो जो सीमेंट का rate daily day by day बढ़ता रह रहा है वो बढ़ेगा नहीं। बीस से तीस, करीबन दस से पंद्रह रुपया सीमेंट का वहाँ पे आपको और फ़ायदा हो जाएगा एक बोरी पे। तो आप सोच लीजिए कि वहाँ बीस रुपया मेरा बच रहा था, दस रुपये यहाँ बचा, तीस रुपये बचा, तो मेरा पाँच सौ सीमेंट का लगभग पंद्रह हज़ार रुपया तो हमारे सीमेंट में बच गया, पंद्रह से बीस हज़ार रुपया। उसके बाद बारी आती है सैंड की। तो सैंड देखिए, रिवर सैंड जो होती है वो क्या है कि आपको यहाँ पे थोड़ी सी महँगी मिलती है, जिससे हम अपना प्लास्टर का काम कराते हैं, चुनाई का काम कराते हैं। तो रिवर सैंड आप क्या करें कि अगर लेना है आपको तो जब हमारी खदानें चालू रहती हैं, जब बालू निकलता है, उस टाइम आपके पास जगह है तो आप स्टोर करवा लें तो आपको सही रेट में मिल जाती है, फिर उससे अपना काम करते रहें। और अगर आपको महँगी मिल रही है तो आप जो दीवार का चुनाई हो गया, प्लास्टर हो गया, उसके लिए रिवर सैंड ले लें। लेकिन आपका जो ढलाई का काम है, जैसे कॉलम बीम छत का, तो वहाँ पर एम सैंड जो होती है, जो आर्टिफिशियल जो हमारा कंक्रीट को पीस के निकाला जाता है, बनाया जाता है, तो वो वाला एम सैंड आप यूज कर सकते हैं। क्रश सैंड जिसे हम बोलते हैं, वो कंक्रीटिंग ढलाई के लिए अच्छी होती है और आपको सस्ती भी पड़ती है। तो इस तरीके से आप सैंड में पैसा बचा सकते हैं। अगली चीज़ ये होती है कि जब हम फिनिशिंग के आइटम पे आते हैं तो जो हम टाइल अपने घर में लगाते हैं तो टाइल आप कोशिश करें कि टाइल में भी आपको बहुत ब्रांड मिलती है, जैसे कि सोमानी हो गया, कजारिया हो गया, निटको हो गया, बहुत सारी ब्रांड है। तो ब्रांडेड टाइल आपको कम से कम पैंसठ सत्तर रुपये फीट मिलती है, एक दो बाई दो या दो बाई चार की टाइल। तो आपको ब्रांडेड टाइल की तरफ नहीं जानी है, आपको कम से कम पंद्रह बीस साल की लाइफ वो भी देती है, पंद्रह बीस साल की लाइफ आपको लोकल ब्रांड की जो चालीस से पैंतालीस रुपये फीट वाली टाइल होती है वो भी देती है। लोकल ब्रांड में भी आपको एक से एक बढ़िया क्वालिटी की शाइनिंग और सब कुछ आपको जिस भी साइज़ में चाहिए मिल जाती है। तो आप लोकल ब्रांड की टाइल यूज करें, ज़्यादा कुछ फ़र्क होता नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा आगे चल के आपको हल्की शाइनिंग का फ़र्क आएगा तो आप दोबारा से चेंज कर सकते हैं वैसे टाइल। और टाइल आपको एक ही कलर का सभी जगह अगर आप लगाएंगे तो आपका घर में स्पेस भी काफ़ी दिखाई देता है अच्छा, और आपको सस्ता भी पड़ता है। दूसरी बात यह है कि पत्थर का जितना कम हो सके काम अपने घर में कराएं। मार्बल आप लगाते हैं तो मार्बल काफ़ी कॉस्टली पड़ता है, टाइल से आपका दुगुना से भी ज़्यादा महंगा पड़ता है। ग्रेनाइट है, ज़्यादा से ज़्यादा आप किचन और स्टेयर पे लगा लें तो पत्थर जितना कम लगाएंगे आपका उतना पैसा बचेगा। अगली चीज़ आती है खिड़की। तो खिड़की जो है हमारा लकड़ी और एमएस का जो खिड़कियाँ होती हैं या जो उसके चौखट होते हैं खिड़कियों के लकड़ी का या एमएस फ्रेम हम लगा देते हैं, वो काफ़ी महंगी पड़ती है। तो वो ना लगा के आप अल्युमिनियम या पीवीसी का खिड़की यूज करें, उसी के साथ जो चौखट होता है उसका अटैच होता है, तो आपको ये सस्ता पड़ जाता है और इसकी लाइफ भी काफ़ी लंबी होती है और साथ में ये बहुत आपके लिए फ़ायदेमंद भी होता है। अब रही बात दरवाज़ों की, तो जो फ्लश डोर होते हैं, जैसे कि आपके मेन दरवाजे जो आप अगर लकड़ी के लगाना चाहते हैं तो आपके जो अच्छे अच्छे बोर्ड के जो दरवाजे होते हैं जिसे हम फ्लश डोर कहते हैं, अलग अलग आजकल बहुत सारी डिजाइनों में मिलती है। सात से आठ हज़ार में आपका एक दरवाज़ा वो बन जाता है। वैसे आप दरवाजे लगाएं और ज़्यादातर कोशिश करें कि एल्युमिनियम या पीवीसी के जो दरवाजे होते हैं वो और अं-, अंदर के कमरों में या घरों में जो किचन हो गया, बाथरूम हो गया, वहाँ यूज किया जाए तो आपका कम पैसे में बहुत जो दरवाज़ों का काम है वो निपट जाता है। पेंट में आप कैसे पैसा बचाएंगे, जैसे कि मान लीजिए कि आपका दीवार प्लास्टर में अच्छा फिनिश में है तो आप एक कोट उस पर पुट्टी मरवा दें तो अच्छे से, मतलब किसी ट्रेंड पेंटर को पकड़े जिसको एक्सपीरियंस हो, उससे कराएंगे तो एक कोट में आपका वो फिनिशिंग देता है। फिर उसके बाद आप प्राइमर लगवा दें, प्राइमर के बाद आप उस पर डायरेक्ट पेंट करवा सकते हैं, तो उसमें एक कोट पुट्टी का आपका जो पैसा है वो बच जाता है। अगली और इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि जैसे कि जहाँ पे जैसे आप घर बनाते हैं तो क्या करते हैं, दीवार जो बनाते हैं तो दीवार में जैसे आपको बहुत जगह देखा जाता है कि लोग को आइडिया नहीं होता है, नौ नौ इंच का दीवार देने लगते हैं। तो जितनी आपकी मोटी दीवार होगी उसमें ईंट आपका बढ़ेगा, मसाला बढ़ेगा, टाइम लगेगा, तो आपका कॉस्ट बढ़ते जाता है। इसलिए मैं कहूँगा कि अगर आप ग्राउंड फ्लोर बना रहे हैं नीचे का, तो उसमें आप लाल जो रेड ब्रिक होता है वो इस्तेमाल कर ले, सिर्फ बाहरी दीवार को नौ इंच दे दें, अंदर की जितनी दीवारें हैं सब चार इंच की बना दें।
और पहले मंजिल या दूसरे मंजिल पे अगर आप बना रहे हैं तो वहाँ पे जो आपको लाल ईंट इस्तेमाल नहीं करना है। लाल ईंट एक तो महँगी होती है, टाइम ज़्यादा लगता है, मसाला ज़्यादा लगता है। और दूसरी बात ये कि जो डबल एसी ब्लॉक जो ईंट होती है वो पहले मंजिल या दूसरे मंजिल पे उससे आप चुनाई कराएँगे तो एक तो आपका काम जल्दी होता है, उसमें क्या है प्लास्टर आपका कम लगता है, उस प्लास्टर की मोटाई कम लगती है, फिनिशिंग अच्छा निकलता है। और दूसरी बात ये कि वहाँ पे जो मिस्त्री लेबर का खर्च है वो बचता है। और देखिए एक तो और फ़ायदा ये होता है कि जब डबल एसी ब्लॉक का हम चुनाई करते हैं तो हमारे घर पे क्या है लोड कम हो जाता है, तो लोड कम होगा तो आपका जो स्टील है वो स्टील भी आपको कम अपने छत में, बीम में, कॉलम में लगाने पड़ेंगे, तो वहाँ सरिया में भी हमारा बचता है, उसमें भी पैसे की बचत होती है। अब एक और इम्पोर्टेंट चीज़ ये होता है कि जैसे कि हमारा जो घर का हाइट है, ऊंचाई, वो हम कितना रख रहे हैं। अगर 10 फीट हाइट तो स्टैंडर्ड होता है, बहुत लोग क्या करते हैं मैं देखा हूँ साढ़े दस ग्यारह फीट कर देते हैं। तो जितना आपका हाइट बढ़ेगा उतना आपका ईंट बढ़ेगा, मसाला बढ़ेगा, लेबर का टाइम बढ़ेगा, आपकी सब कुछ बढ़ेगा। तो इसलिए आपको स्टैंडर्ड हाइट दस फीट होता है वही रखना। हाइट जितना बढ़ाएंगे आपका कॉस्टिंग बढ़ता जाएगा। और जब हम छत की ढलाई करते हैं तो वहाँ क्या है कि आपको छत का मोटाई देखना है कि आपको रखना कितना है। पाँच इंच की मोटाई काफ़ी सफिशिएंट होती है आपके लिए। तो वहाँ पे आपको ये देखते रहना है कि पाँच इंच ही है या जो आपका कंट्रैक्टर है, जो ठेकेदार है, वो उसको छः इंच कहीं या सात इंच कर रहा है। तो जितना आपका मोटाई बढ़ेगा छत का उतना बड़ा एरिया में आप समझिए कि तीन से चार क्यूबिक मीटर आपका माल ज़्यादा लग जाता है। तो अगर आप ऐसे ही देखिए, अगर चार क्यूबिक मीटर माल ज़्यादा लग गया तो लगभग पच्चीस से तीस हज़ार रुपये तो आपको वहाँ कंक्रीट कंक्रीटिंग में चला गया। तो ये तीस हज़ार रुपये का वहीं नुकसान हो जाता है। इसलिए आपको थिकनेस है पाँच इंच से ज़्यादा नहीं रखनी है। और जो घर का काम कराना है दोस्तों, आप कोशिश कीजिए कि जो मार्च अप्रैल का टाइम होता है, जब हमारा बारिश नहीं होता है, उस टाइम हम घर का फाउंडेशन वगैरह बना लें, दीवारें खड़े कर लें उस टाइम से जैसे। और उसके बाद जब बारिश का टाइम होता है उस टाइम हमारे लेबर सस्ती हो जाती है, बहुत सारे मटेरियल सस्ते हो जाते हैं। तो उस टाइम हम अंदर के काम में लग जाएँ, पेंटिंग वगैरह में, अपना फिशिंग, तो लेबर का जो खर्च है वहाँ पर कम लगता है। कुछ मटेरियल का रेट वहाँ पर कम हो जाते हैं क्योंकि वहाँ स्टॉक में पड़े होते हैं, जल्दी बिक्री नहीं होता है क्योंकि ज़्यादा लोगों के काम नहीं चलते हैं। तो उस केस में आपको वहाँ पे थोड़ा सा अपना कंस्ट्रक्शन सस्ता पड़ सकता है। और उसके बाद जब हम बिजली या फिर अपना प्लम्बिंग का काम कराते हैं तो जैसे प्लम्बिंग के काम में बहुत ब्रांडेड ब्रांडेड आजकल मटेरियल आपके लिए जगुआर के, सेरा के बहुत सारे कंपनी है उसके मिल जाते हैं। तो ज़्यादा ब्रांडेड आपको जो फिटिंग है उसके चक्कर में नहीं पड़ना है। नॉर्मल जो ब्रांडेड जैसे मिड रेंज के हिंडवेयर हो गया, पेरीवेयर हो गया, सेरा हो गया, ये सब जो नॉर्मल आपके फिटिंग होते हैं, जैसे मिक्सचर हो गया, डाइवर्टर हो गया, आपके वन पीस सीट हो गया, इंडियन सीट हो गया, ये सब लगाइए तो आपको ये मिड रेंज में मिल जाते हैं। आपका बाथरूम एक करीबन पच्चीस से तीस हज़ार में रेडी हो जाता है। आप ज़्यादा महंगे फिटिंग की तरफ जाएंगे तो आपका साठ से सत्तर हज़ार रुपये लग जाता है। तो ये भी आपको एक अच्छा लुक देता है। तो आप एक मिड रेंज में अपना बाथरूम कंप्लीट करवा सकते हैं, प्लम्बिंग में भी पैसे की बचत कर सकते हैं।